हरीयाना के करनाल में गेस सप्प्लाई करने वाले कर्मचारी से चाकू की नोकपर छीना छप्टी हुई पुछताश के दोरान आरोपियो द्वारा चीना जप्टी की साथ वारदातों को अंजाम देने की बात का खुलासा किया गया आरोपियो द्वारा सभी वारदाते थाना सेक्टर 32-32 के एरिया में अंजाम देना कबूल किया गया है आपको बता दे कि कर्मचारी से छीना जप्टी कर दो आरोपी फरार हो गए थे पुलिस ने पीडित कर्मचारी की शिकायत के बाद मामले की जांस तफ्तीश शुरू कर दी बता दे कि गुलशन निवासी गाउं संगोही कर नाल अभीना उफ गैस एजनसी में ट्रेक्टर ट्रोली से सिलेंडर सप्लाई करने का काम करता था सिलेंडर सप्लाई करके एजनसी वापस जा रहा था उसी समय स्पी कालोनी करनाल के पास दो बाइक सवार अग्यात यूब को द्वारा सिलेंडर का रेट पूछने के बहाने उसकी ट्रेक्टर ट्रोली को रुखवाया और चाको दिखा कर गुलशन के साथ मार पीट की वे उससे 25 सो रोपे छीन लिये लोगों को आते देख दोनों अपनी मोटर साइकल को मोके पर ही छोड़ कर फरार हो गए थे पुलिस द्वारा मामले की जांस तफ्तीश के दोरान आरोपी रजत और प्रिंस निवासी गाउं फूसगड को गुपत सूचना के आधार पर सेक्टर 33 करनाल एरिया से काबू किया गया अब पुलिस आरोपियों को 17 दिसंबर को अदालत में पेश कर रिमान हासिल करेगी रिमान के दोरान पुलिस ने आरोपियों से गहनता से पूछताच की जाएगी ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को फिलिक करें हमारी चैनल को लाइप, शेर और सुच्राइब करें थैन्ने वाल स्थी बंक्वेट एंटर्प्राइब